नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज के इस एपिसोड में अडानी विलमार स्टॉक को डिस्कस करेंगे। अडानी विलमार जो है आज दो ढाई परसेंट की तेजी में है, जबकि पूरा बाजार एक कंसोलिडेट फ्लैट ट्रेंड में ट्रेड होते दिख रहा है। और ये एडिबल ऑयल के जो इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ाए गए फ्राइडे को, उसके बाद ये एक्सपेक्टेड ट्रेंड अडानी विलमार में दिखना था। लेकिन ये दो ढाई तीन परसेंट के ट्रेंड से ये ना समझें कि स्टॉक बड़े रन के लिए तैयार हो गया। जब तक ये फोर टेन के ऊपर की क्लोजिंग नहीं दिखे तब तक हमको थोड़ा सावधान बरतना चाहिए। तो एपिसोड में आगे बढ़ें इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से Account Opening करें। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में शेयर करेंगे। रिसेंट की डिलीवरी देखें तो कंसोलिडेट फॉर्म में 32, 40, 45 परसेंट तक का दिखा, लेकिन ट्रेंड देखें तो यहाँ कंसोलिडेट पॉजिटिव फॉर्म में जा रहा है, जबकि पिछले दो साल के जो रिटर्न है वो माइनस फिफ्टी परसेंट है। तो क्या यहाँ एक रिवर्सल एक्सपेक्ट किया जाए या अभी भी कॉशन होना चाहिए? तो मैं कहूंगा कि अभी भी कॉशन होना चाहिए, रिवर्स इस समय एक्सपेक्ट नहीं करने चाहिए। आज के वॉल्यूम देखेंगे तो लगभग 26 यानी 30 सीआर के आसपास, 30 लाख के आसपास का है। टेक्निकली स्टॉक अपने सपोर्ट को रिस्पेक्ट तो कर रहा है, यहाँ वन टू थ्री तीन टाइम रिस्पेक्ट तो किया, लेकिन बड़े ट्रेंड के लिए ये एक रिजेक्शन जोन है। जब तक 400 के ऊपर की वीकली क्लोजिंग ना हो तब तक बड़े ट्रेंड एक्सपेक्ट नहीं करेंगे। यहाँ अगर आप मोमेंटम प्ले करना चाहते हैं तो 352 के नीचे के एसएल को प्ले करके आपका ये टारगेट, और 400 अगर ब्रेकआउट होता है तो 560, 640, 720 जैसे लेवल्स भी एक्सपेक्ट किया जा सकता है।